वेलकुम बैक ट्यू जागो लहॉर जिनाब और आज कर टॉपिक है बहुत इंट्रस्टिंग भी है उसके हम बात भी करने वाले हैं वो है आज इंटरनाशनल एडुकेशन डे मनाया जारा है जिनाब इस हवाले से हमारे मौज़ित महमाने में जोइन कर चुके हैं हमारे सब सब्सक्राइब होंगे प्रफेसर दॉक्टर महमध अलयासन सारी जो के सिस्मी प्रफेसर देपार्ट्पेंट ऑफ पॉलिटेक्स और इंटरनाशनल रिलेशन्स है फैकल्टी ऑफ आर्ट्स सोचिल साइज उनको वल्कुम करेंगे बहुत शुकिया सर आपके आने का उसके सा सब्सक्राइब हर अरकी आफ्ता माले की जो सब्सक्राइब की है जरूरी क्यूं है और कितना फोकस होना जाया गामिन का इसके सबसे पहली चीज़ तो यह कि एक लंबा प्रॉसस है जिसमें इनसान की ग्रोमिंग की जाती है उसको एक खास नजरिये के ताहत ढाला जाता है और जिस माहौल से उसको गुजारा जाता है जिस तरह के माहौल से गुजारा जाता है उसका असर जो हम उसकी जिन्दगी में देख सकते हैं तो इसी वज़ा से जो इसकी एहमियत तालिम की वो हमेशा से एहम रही है बतोर मुस्लमान इस्लामिक रिपब्लिक आफ पाकिस्ता यह जब हर मुस्मान कह दिया गया तो बात तो क्लियर थी लेकिन फिर भी एम्फिसाइज किया गया और हम यह देख लीजी कि आज दुनिया के उन माशरों में शामिल होते हैं जिन में औरतों का वैसे तो ओर अवराल लेटरिसी रिट कम है लेकिन औरतों का और भी ज्यादा कम है इस हदीष के सामने आज आने के बावजूद भी तो यह हमारा एक अलमिया है कि हमने एक दीन को सही तरीके से समझा नहीं है उसको तो तो बिल्कुल भी नहीं समझा तो रिजल्ट यह है कि हमारे माशरे के अंदर मां जिसने तर्वियत करनी वह निपॉलीन बोनापार्ट कि मुझे तुम्हें एक अच्छी माद हो मैं तुम्हें एक अच्छी कौम दूँगा तो इसलिए अब हम कहते हैं आज कल वो माएं कहां गई जिसने महमद कि मैनौफच्श्रिंग के लिए, तुम्हें की जापान बना रहा है, उसके बास लोहा नहीं है, गैस नहीं है, आजी, इसके लिएटिएकार की म्यादे, यह सिर्फ इसके खोया ह sóloन रहा है दूसरी कौम चिजदे खर्च करती है, तुग दी है, heb इस बेलजियम और यह अपना हीमन रिसोर्स के थूप पूरी दुनिया को जो है नजी वो मतलब है उसके जरीए से कमा रहे हैं अपनी कौम को खुशाली पे लाए हैं बेहतरीन माशिरे उन्होंने जो है नजी बतरभी दी और सबसे ज्यादा अगाले जो मुमालिक अपने एजुकेशन के बजट पर खर्च करते हैं उन में जापान उन मुमालिक में शामलिये जो टॉप फ़ले टैन कंट्री आते उनके अगाले बन एट परसंट यह इससे बीजादा तो इसकी एम्यों तो अफकोर्स जोने जी बहाँ जादा है बहुत जादा है बहुत जादा है जो सिस्टम अगर आप को फड़ लें तो समझ आजाज है वायर दे अच्छली ओन तॉफ यह नहीं है कि वो एजुकेशन प्रवाइज करते हैं इसी चलेंच को कि आज ही दिन है इस हावाले से मैं बड़ा इंटरस्टिंग जापान के वाले से बताना चाहूँगा वहां पे जारे हमारे हैं भी नि सामिया के जानिब से पेरेंट्स को इमेल फाक्स फोन किसी बिजरीय से कांटेक्ट किया जाता है कि आपके बच्छे की दाखले का टाइम करीब आ रहा है हमारे स्कूल से टीचर ने विजिट करना है आपके घर आप डे बताईए किस टे पर आएं लंच पर आएं के डिनर प जाती है और दूसी तरह स्टेट की तरफ से एक गिफ्ट लेकर वो टीचर आएगी और माबाप से वो टीचर पहले से पूछ लेगी कि बच्छे का शॉक किस तरह की चिज़ों में है उसके अकॉर्डिनली खाने पीने की या कोई ट्वाइस बगरा लेकर आएंगे और माह औ जाता है यह तो आँटी बहुत अच्छी है और यह तो मेरे लिए को गिफ्ट लेकर एक अच्छा इंप्रेशन जाता है जिसकी वजह से इंट्रस्ट भी डिवेड़े अब वो बच्छा वहां पर जाता है और वहां पर जाके वह उसी दिन और जो उस अत्राफ की जो पेरें आज इंटर्नाशनल देशन है अब युनेस्को ने 24 जनवरी को इसको फिक्स किया है और इसके उन्होंने दो ही इसकी वजह क्यों है क्यों इस दिन को इंटर्नाशनल देशन रखा गया इसको उन्होंने यह किया कि तो एक्छुली सेलिब्रेट द रोल ओफ डिवलप्मेंट पीस रोल फ एजुकेशन इंडवलप्मेंट पीस अफ हुमन काइड डिवलप्मेंट पीस को इन पर इतनी अच्छी बात कि उन्होंने इसमें से जो पॉइंट उन्होंने निकाले तो इलिमिनेट पॉवर्टी और मिला प्ली चीज है कि जो घुर्बत है उसका खात्मा या क क्योंकि एक विश्यस सा सर्कल चलाव है अमीर अमीर तरी होता जा रहा है गरीब गरीब तरीन होता रहा है अगांस्ट इसलामिक रूल्स फिर वही बात आ जाती है और दूसरा तो अच्छी इंक्लूड इंक्लूसिफनेस और इलिमिनेट जेंडर एक्विटी जिन्सी बन्य अगर करना है उसमें पहली दो चीजे में आपको बताई कि पावर्टी इलिमिनेट करनी है और जेंडर एक्विटी को करना है इस वक्त ओवरॉल अगर हम ग्लोबल स्टिस्टिक्स तेखे तो मजए की स्टिस्टिक्स हैं 262 मिलियन बच्चे ऐसे हैं जिसमें से 10 परसंट हम इसी प्रफ़ आउड़ इसाइस परसंट बच्छे में आउट उसकूल में आइसे एइस कृप साथ सुप चाह्स मिलियन डॉग एसे जो बेसिक बीडिउंग नहीं कर से बेसिक माट्स में नहीं कर सकते बैसिक पढ़ाई बेसिक पढ़ हम लोग टीप जिसे अभी कहा कि बहुत एक कौम के अच्छे हो जाने से ओवर ओल दुनिया को इसका इंपक्त नहीं मिला कि तुमेक इस वर्ल्ड बेटर प्लेस टुलिफ अच्छल में सब सब कौमों की जिमिदारी है उन्होंने पाकिस्तान में हमारे जो लिटरसी डेट है जो शराय तालीम जिस लब्स के मैं खिलाफ हूँ यह तालीम का वर्ड में लिटरसी के लिए नहीं इस्तमाल कर सकी लेकिन है हमारा 58 परसंट है अदे मुमेंट ठीक है जो के अर्मिला सब्ट्राइजिंग ली तनजली का शिकार हुआ है दो फीसद हम नीचे गए हैं हम साथ फिरसन से काफी भयानक वाले स्टिस्टिक्स है अगर मैं कहूं काफी ऐससे स्टिस्टिक्स हैं जो कि आपको गूसबॉर्म्स देते हैं आपको आपको एक्चल वी सोचल में मझबूर करते हैं अगर हम उसके ओपर आजे कि हम कहां जा रहे हैं हम क्यों ऐसे करें 34 मुखतलिफ को पढ़ा के करीक्लम मेरे हाथ में मुझे आज तक नी समझाती पाकिस्तान का नाशनल करीक्रम जो है इसका एजेंडा क्या है इस सवाले से मार्म आपसे पी जानेंगे सर आपकी जाने बाहंगी हम standards की बात करें हम एक system की बात करें education system जो basically पहली बात तो government की priority में शामिल नह क्योंके जितनी statistics हमें मार्मी ने शेयर कि अगर हम उनी का जायजा ले तो बहुत एक major amount है जो अच्छी education नहीं मिलती उनको सबसे बरकर तो जैसे कि आपने बड़ी सही बात की है कि हमारा जो objective है ना वो clear नहीं है जिसे हम agenda कह रहे हैं जिब हमें objective clear नहीं होगा तो जारा है को कोई काम नहीं कर सकते हैं अब यह देखिए के different types of जो educational systems हमारे हाँ चल रहे हैं उसने कौम के अंदर हम लोग कहते हैं कि हम किसी एक नुक्ते पर क्यों नहीं पहुंच पाते हमने वह सारे sources पुद प्रोवाइड कि हुए है polarization society की तक्सीम के वह सारे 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 अनासिर हमने फराम किये हैं एक हमारा जो है उर्दू medium schools हैं दूसरे हमारे English medium schools है उसकी बीड़ काटेगरीज है उसके बाद हमारा religious system है तो यह जो सारी चीज़ें हैं आपके पास तालिम का वह एक मक्सद नहीं है थोड़ा सब पीछे चले जाएं भी हमारे हैं English education का इस तरह से मामला नहीं था जिस तरह से अब एक मश्रूम वह चीज निकला है उसमें देखिए के एक चपड़ासी का बेटा और डेप्टी कमिश्टन का बेटा और एक कलर का बेटा और बिसनस फैन का बेटा उसी टाट व कर रहे हैं उनके प्रेंट्स को कितना पैसा लगाना पड़ता है हम वारे बच्चे है तो सोच भी नहीं सकते जो मिडल क्लास फामिली से बिलॉंग करते हैं और फिर एदाइंड बोग यही फार्ट पाता है कि ग्रूमिंग उन बच्चों की नहीं है जिस पे स्टेट ने करेंगे उसके रिजर्ट यह निकलेगा और यह होगा तो यह होगा वह उसमें हमने कहीं पे कोई हमारा जो जो प्रॉसस है उसमें वह बड़ा प्रॉलम है दूसरी है कि हम बजट कितना अलोकेट कर रहे हैं ठीक है यह बहुत इंपॉर्टन चीज है अब हमारे पास बजट ट्रेडिशनली हम 2% को करते हैं उसको उनिसको उनाइटी नेशनगेशनल साइटिपिक कल्चर अगनाज़एशन जो एउनका बॉड़ी इसके पारिसमें हेडकोर्टर्स है वो यह कहता है कि कोई भी मुल्ट मिनिमम अपना GDP का 4% लगा और इशिएंग चार परसेν लगा रह को बजार देते हैं लेकिन देखते हैं क्या हैं इसके अंदर बिल्डिंग्स पर कितना खर्च हो रहा है बिल्डिंग्स यह एक हद तक जरूरी है आप उसको बहुत बहुत बड़े शहरों में जहां पर इंस्पेक्शन को थोड़ा बहुत इन्जाम है फिर मेडिया की वज़े जाके वो दिखा लेते हैं लेकिन जो हमारे दूर दराज अलाकों में सब कुछ हो रहा है वड़ी ज्यादती है मिसाल के तौर पे देखिए जिला रहीमियार खां के अंदर अभी चंद रोज पहले रिपोर्ट आई और जो हमारे सुबाई वज़ेर ताली नहीं से भी इस ब और वज़रोड़ी और ऐसा होता है मैं तो थ्रूआउट एक्चल में मौरल्स एन एथिक्स हर रिलिजन के बेस है हमारे हां अभी बात करें थे एक हमारे हां इतनी वह वराइटी है अर्मिला जहां इसलामबाद के फेडरियल एरिया में हमारा शरह खवांदगी 96 फीसद तो वह सिर्फ 20 फीसद दर जाता है या कभी 8 फीसद दर जाता है इतनी डिस्पारिटी है हमारे हां तालीम की जो प्रोविजन है जो बीज़ दी जा रही है हर स्कूल में इस बामले में की जो प्राइबट स्कूल की जो फीस फीस वापिस लेने की बात और यह एक अलग प्राइबट स्कूल की जो फीस होती है और प्राइबट जिसमें बहुत फर्क होता है हमारे हां मसला यह आया गया कि क्योंके हकोमत को जिसे आप कहते हैं नॉर्मल यूटिलिटीज को सबसडाइस जैसे हम करते हैं इसी तरह तालीम के ओपर हकूमत ने पैसा नहीं लगाया अपने पब्लिक स्कूल की जो मयार है इसको इतना अच्छा नहीं बनाया कि हमारे पास एक सब्सिट्यूट होता अब अगर अब आप यह नहीं कहसेते हैं और आप लेवल्स के इंबरिज दुनिया में अगर हमने उपर बढ़ना है तो हमने आई बी को भी अडॉप करना है ह हमने एक ग्लोबल एक्स्टीम पे रहना है उसके लिए पैसा खर्च करना पड़ेगा हमारे इतने इंटरस्टंग बैच के जो वुजरा क्या जते है कि जी हमने एक मयार एक करिकुलम सेम करना है या एक बात करते हैं कि हमने तालीम को बराबर करना है तो वह कैसे होगी है हमा पॉब्लिक और प्राइवेट सेक्टरों में बहुत जादा फार्क है जिसकी वज़ा से माबाब जो फूर नहीं कर सकते हैं वो सेमी जो प्राइवेट अदारों में भेज देते हैं जहां पर ना उस तरह से ग्रूमिंग होती है शायद पॉब्लिक जो हम ग्रूमिंग होती है वहां से बहुत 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 इंटेलिजेंट बच्चे भी निकले पुराने देख लिए सारे की सारे के स्टार्डर के विज़ेट से अरिजिनेट हो लिए जब तक के एक वजीर उन्होंने बच्चों को सरकारी इदारे में दाखिल करवाया है बड़ इच्छी बात है और कोई चीजें ठीक होना शुरू हो जाएंगी लेकिन अगेन स्टेट को जिसकादर खर्च करना चाहिए वह उन्फॉर्चुनेटली नहीं हुआ है और देखिए खला तो कभी भी नहीं रहता है उसको तो पुर करने के लिए कोई नहीं आ जाएगा वहां पे प्राइवेट त तालीमी इदारे ही वह हैं अगर वह भी आप सोच सकते हैं कि अगर वह भी लोड ना लेते तो हम इस वकत कहां खड़े होते हैं हमें बेशक लेकिन अर्मिला इससे पहले बैट के ना तालीम एक एक फॉर्मल सिस्टम है ठीक है यह एजुकेशन जो है यह खाली एक चीज का सेल्फ अवेर्नेस का तो नाम है यह एक फॉर्मल सिस्टम है और किसी भी फॉर्मल सिस्टम का अबजेक्टिव क्लियर होना पहली बात पे वापस आज़ेते हैं बहुत जरूरी है पहले बैट के आपके जो सारे अजिंसी हैं सारे जो और्गनाइशेशन सारे सिस्टम उनको इसकी का कि जरूरित है अगले 10 साल में हम अपने मुल्क की कौन सी खास चीज या भाजेंडा जिसे हमने पूरा कराना है, हमने इती की स्किल्स में आगे बहुत नहांता है हम आणिज खाम के मेसिज में ले लो सार आप से कोई मेसिज आ देना पारे से अजिसे अपने में यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हम सब के लिए ज़रूरी है कि quality equitable जो जो तालीम है वो वो देना ज़रूरी सिर्फ तालीम ने क्वालिटी ज़रूरी थीक हो गया मावी आपकी जानब से क्या मेसेज हो जितना भी पॉसिबल हो सकता है उतना spend करें education के ओपर as individual हम हमारी अप तो हुवक देती हो हमेशा स्वाजर चार्ट बनाने और आपको पदल लेगा आपकी फौकियत तालीम पे कितनी है उतनी फौकियत हकूमत भी आपके उपर लेगी ताइंक यू बहुत शुक्रिया आप दोनों का जिनाप ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद हाजर होंगे हमें औ देखते रहिए जागो लहुड